हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त चंद्रशेखर शून्य टू infinity चैनल में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपके जो भी एग्ज़ाम होंगे राजस्थान के दोस्तों, RAS से लेकर जितने भी एग्ज़ाम होंगे, जैसे पटवारी, Vanpal Vanrakshak, high court, LDC, ranger, VDO, उन सभी में आपके बहुत हेल्प मिलेगी। JVNL, इन सभी में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, ठीक है। और लास्ट में इसके पूरी हिस्ट्री के बाद में आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो आप उन क्वेश्चनों को भी ज़रूर हल करें। तो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं अपना टॉपिक राजस्थान सूचना आयोग के बारे में जान लेते हैं कि राजस्थान सूचना आयोग है क्या। तो देखिए, राजस्थान सूचना आयोग एक दोस्तों वैधानिक निकाय है। क्या है? एक वैधानिक निकाय है दोस्तों, याद रखिएगा कि यह एक वैधानिक निकाय है। संविधान में इसका कोई उल्लेख नहीं है, बस इसको एक वैधानिक निकाय के रूप में बनाया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए, ये पूर्णतया स्वायत्तशाही है। कौन सी? स्वायत्तशासी है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ है? जयपुर। याद रखना कि राजस्थान सूचना आयोग का मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में है। सूचना के अधिकार अधिनियम की धारा, कौन सी धारा के अनुसार? धारा 15 के तहत राजस्थान सूचना आयोग अधिनियम की स्थापना की गई। यह कोई संविधान में इसका उल्लेख नहीं है, ये ओनली धारा के अनुसार, धारा पंद्रह, धारा पंद्रह के राजस्थान सूचना आयोग अधिनियम की स्थापना की गई थी धारा 15 के अनुसार, ठीक है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, मुख्य सूचना आयुक्त तथा एक तो मुख्य सूचना आयुक्त होता है और 10 अन्य सूचना आयुक्त होंगे। कुल मिलाकर इनकी संख्या कितनी होगी? 11 होगी, ठीक है। तो राजस्थान सूचना आयोग में कितने सदस्य होते हैं? 11 सदस्य होते हैं, एक मुख्य सूचना आयुक्त के साथ, ठीक है। राजस्थान सूचना आयोग का गठन कब किया गया उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, राजस्थान सूचना आयोग का गठन 18 अप्रैल 2006 को हुआ, ठीक है। कब हुआ? 18 अप्रैल 2006 को हुआ। इस आयोग का गठन राज्य सरकार द्वारा एक गजट अधिसूचना के माध्यम से किया गया। कि अगर आपको पूछे कि राजस्थान सूचना आयोग का गठन किस प्रकार किया गया, तो दोस्तों ये एक अधिसूचना यानी एक गजट अधिसूचना के माध्यम से ये इसका गठन किया गया, ठीक है। अब राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट क्या होता है या राइट टू इंफॉर्मेशन क्या होता है, तो देखो, राइट टू इंफॉर्मेशन RTI बोलते हैं जिसे, इसका लागू कब हुई थी ये? तो 12 अक्टूबर 2005 को ये लागू हुई थी। यह RTI अनुच्छेद 19(1, कैसे हुआ कि 19(1 है अनुच्छेद 1, जिसमें विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, उसके अनुसार ही RTI मूल अधिकारों के अंतर्गत आती है। याद रखना, RTI मूल अधिकारों के अंतर्गत आती है, ये याद रखना, ठीक है। RTI एक त्रिस्तरीय व्यवस्था है। कितनी त्रिस्तरीय व्यवस्था है, कौन-कौन सी है और वो क्या-क्या काम करते हैं ये बताते हैं। तो RTI एक तो होता है दोस्तों लोक सूचना अधिकारी, जिसे PIO के नाम से जानते हैं, लोक सूचना अधिकारी, ठीक है। ये क्या काम करता है तो ये देखो दोस्तों, यहाँ सूचना आवेदन करते हैं जो भी लोग होते हैं, जिसको भी कुछ प्रॉब्लम होती है कुछ भी, तो वो सूचना आवेदन करते हैं। सामान्य स्थिति में वह 30 दिन के अंदर सूचना देता है, ठीक है। उनका काम कितना होता है कि 30 दिन के अंदर उस सूचना को आप तक पहुंचा सके। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखना, जब सूचना व्यक्ति के जीवन और स्वतंत्रता की हो तो हम वो बात करता है सिर्फ 46 घंटे के अंदर ही सूचना उसको देनी पड़ती है, याद रखना। तो सूचना अगर सामान्य हो तो 30 दिन के अंदर, और अगर व्यक्ति की जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित हो तो 45 घंटे के अंदर वो सूचना देगा आपको, ठीक है। प्रथम अपीली अधिकारी, अगर ये इस मान लो आपकी सूचना 30 दिन के अंदर नहीं देता है तो आप प्रथम अपीली अधिकारी के पास जा सकते हैं और फिर वहाँ पे आप अपना जो भी सूचना है उसके बारे में बता सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों, इसके इसको आपको बताएंगे और फिर ये 90 दिन तक आपको अगर सूचना नहीं देता है तो आप सीधे द्वितीय अपीली अधिकारी के पास जा सकते हैं या उसे डायरेक्ट सूचना आयोग बोल सकते हैं, तो वो तो आपकी सुनेगा ही सुनेगा, ठीक है। उसके पास तो आपको जाना ही जाना है। अब नियुक्ति कौन करता है, कैसे होती है, देखो नियुक्ति की बात करते हैं। इसकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा निम्न समिति की सिफारिश पर होती है। नियुक्ति करता है राज्यपाल, और राज्यपाल भी कैसे करता है, एक समिति होती है, उस समिति में कौन-कौन होता है, उस समिति की सिफारिश से ही वो उसकी नियुक्ति करता है, ठीक है। तो नियुक्ति समि-, नियुक्ति राज्यपाल करता है और उस समिति में कौन-कौन होते हैं, एक तो मुख्यमंत्री होता है, याद रखना, मुख्यमंत्री द्वारा, मुख्यमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री होता है, और विधानसभा के जो विपक्षी प्रतिपक्ष के नेता हैं वो होते हैं, ठीक है। ये तीनों सदस्य इसमें होते हैं, शामिल होते हैं, ठीक है। राज्य मुख्य सूचना आयुक्त उस तारीख से जिसको वह अपना पद ग्रहण करता है 5 वर्ष की अवधि के लिए पद धारित करेगा और पुनर्नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा, दोबारा पुनर्नियुक्ति नहीं होगी, ठीक है। कार्यकाल देखते हैं इसका, और ये अगर पद का सब देता है ये तो कौन से इस मंत्री को ही देता है, यानी इस मंत्री पर, इस मंत्रिमंडल को देता है अपना त्याग पत्र, याद रखना। 5 वर्ष पैंसठ वर्ष की आयु से पहले जो पूर्ण हो उसी में वो अपना गुजारा करेगा। मतलब देखिए, या तो उसकी जो जहाँ इससे स्टार्ट हुआ वो उसका कार्यकाल या तो पाँच वर्ष का होगा, अगर पाँच वर्ष भी नहीं हुआ, अगर उससे पहले वो पैंसठ वर्ष का हो गया तो भी कार्यकाल पूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो एक अगस्त 2019 को इसमें संशोधन हुआ था। कार्यकाल केंद्र सरकार द्वारा निश्चित किया जाएगा समय समय पर। याद रखना कि पहले इसका कार्यकाल ये था, लेकिन अब समय समय पर इसका कार्यकाल केंद्र द्वारा निश्चित किया जाएगा। शपथ कौन दिलाता है इसको? देखो, शपथ तो राज्यपाल ही दिलाता है। हम्म, देखते हैं कैसे दिलाता है। राज्य मुख्य सूचना आयुक्त का कोई राज्य सूचना आयुक्त अपना पद ग्रहण करने से पूर्व राज्यपाल या इससे निर्मित उसके नियुक्ति किसी अन्य व्यक्ति के समक्ष पहले यदि अनुसूची में इस प्रयोजन के लिए उपवर्णित प्रारूप के अनुसार शपथ का प्रतिज्ञान, प्रतिज्ञान लेगा और उस पर हस्ताक्षर करेगा। ठीक है, ठीक है साहब, राज्यपाल और उसकी जो अन्य अनुसूची में एस प्रयोजन होता है उसके द्वारा ही वो हस्ताक्षर करेगा। ठीक है, राज्य मुख्य सूचना आयुक्त और कोई राज्य सूचना आयुक्त किसी भी समय राज्यपाल को संबोधित करके हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा पद का त्याग कर सकेगा। ठीक है, किसके द्वारा? राज्यपाल को संबोधित कर। ठीक है, ठीक है, त्याग कर सकेगा। आगे चलते हैं। राजस्थान के मुख्य चुनाव सूचना आयुक्त, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त श्री देवेंद्र भूषण गुप्ता, कौन? देवेंद्र भूषण गुप्ता और सूचना आयुक्त नारायण बारेठ तथा शीतल धनखड़ ने पद की शपथ ली। ठीक है, याद रखना राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त श्री देवेंद्र भूषण गुप्ता, सूचना आयुक्त नारायण बारेठ और शीतल धनखड़ द्वारा शपथ ली गई। राजस्थान के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त के बारे में बात करें तो एम डी कोरोनी थे। कौन थे? एम डी कोरोनी। वर्तमान में याद रखना मुख्य सूचना आयुक्त, अगर भारत की मुख्य सूचना आयुक्त के बारे में बात करते हैं तो वो है यशवंदर, यशवर्धन सिन्हा। एक तीन सदस्य ही चयन समिति ने की। ठीक है, एक कमेटी के प्रमुख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। इस कमेटी के पीएम के अलावा लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी थे और गृह मंत्री अमित शाह थे। याद रखना कौन कौन थे उसमें। जो मुख्य सूचना आयुक्त भारत के यशवंत यशवर्धन सिन्हा, उसकी नियुक्ति कौन करते हैं? वही तीन मन, तीन सदस्य वाला चयन करते हैं। ठीक है, प्रधानमंत्री होगा, ठीक है, पीएम के अलावा लोकसभा में जो कांग्रेस के नेता हैं अधीर रंजन चौधरी वो होंगे, और गृह मंत्री अमित शाह थे। ठीक है, और इनकी चयन किया गया। अब आगे चलते हैं, वेतन के बारे में बात करते हैं कि राज्य मुख्य सूचना को संदाय वेतन और भत्ते उसको सेवा के अन्य निबंध और शर्तों वही होगी जो भारत के निर्वाचन आयोग की है। ठीक है, ये याद रखना तुमको। फिर और क्या क्या है इसमें, मुख्य सूचना आयुक्त को संदाय वेतन और भत्ते उसकी सेवा के निवृत्त संबंध, ओ तो वही वो आ गया, मुख्य सचिव की है वही उसकी होगी। ठीक है, महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या है ये याद रखना। राजस्थान में सूचना के अधिकार की प्राप्ति हेतु आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ठीक है, और वो आंदोलन कहाँ से हुआ दोस्तों? ब्यावर अजमेर से हुआ था। कहाँ से हुआ? ब्यावर अजमेर से हुआ था, चांद गेट पर। ठीक है, कब हुआ? 6 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे, याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्नीस सौ पचानवे को मजदूर किसान शक्ति संघ के प्रणेता अरुणा रॉय द्वारा की गई। ठीक है, ये सूचना का अधिकार 2000 में लागू कर दिया गया था। ठीक है, कब लागू कर दिया था? ये सूचना का अधिकार 2000 में लागू कर दिया गया था, जिसे अब नया अधिनियम होने के बाद निरस्त कर दिया गया। अब ये जब से ये नया अधिनियम बना RTI, तो फिर इस दो उन्नीस सौ पचानवे वाले को निरस्त कर दिया गया 2000 के अंदर। 2000 में बना था वो, और फिर अब जब नया बनाए तो इसको निरस्त कर दिया गया। सूचना का अधिकार अधिनियम संपूर्ण देश में कब लागू हुआ? तो दोस्तों संपूर्ण देश में 15 जून 2005 में लागू हुआ, जम्मू कश्मीर को छोड़कर। याद रखना ये भी चीज़, जम्मू कश्मीर को छोड़कर 15 जून 2005 को सब जगह ये RTI का अधिनियम लागू हो गया था। ठीक है, ये याद रखना। अब अपन क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं, जल्दी खींच लेंगे। राजस्थान के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त 2021 कौन बने? M D Koroni, Chandramohan Meena, Suresh Chaudhary, D B Gupta. तो आपको मैंने बताया था देवेंद्र कुमार गुप्ता, तो D B Gupta right answer. ठीक है, अब आगे चलते हैं। राजस्थान के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? ठीक है, राजस्थान के प्रथम बताना है आपको, तो आपको मैंने बताया भी था कौन थे, एम डी कोरोनी। कौन थे? M D Koroni. आगे चलते हैं, भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? बताइए। चार ऑप्शन आपके पास, एन ए तिवारी, वजाहत हबीबुल्ला, राजीव माथुर, सुषमा सिंह। तो आपको बता दूं मैं, इसका राइट आंसर है वजाहत हबीबुल्ला साहब। ठीक है, ये थे भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। फिर चलते हैं नेक्स्ट, भारत के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? ये भी आपको बहुत याद रखना है। भारत के बताना है मुख्य सूचना आयुक्त, तो आपको मैंने बताया था तीन समिति, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। ठीक है, उन तीनों ने मिलकर क्या किया था, जो ये वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त यशवंत सिन्हा, उनकी नियुक्ति की थी। राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्त अपने त्यागपत्र किसे देते हैं? ठीक है दोस्तों, तो ये अपना त्यागपत्र अगर राज्यपाल दिया है तो बिल्कुल राइट है, राज्यपाल नहीं दिया हो तो जो मंत्रिमंडल बनती है वो 3 सदस्यों वाले उसको देंगे, तो याद रखना राज्यपाल। आगे चलते हैं। देश के, देश में सूचना अधिकार प्राप्त करने हेतु जन आंदोलन की शुरुआत रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता श्री अरुणा राय द्वारा अजमेर में किस तिथि को शुरू हुई, ये बताना है आपको। अजमेर में किस तिथि को ये शुरुआत हुई थी? 1 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे, एक अप्रैल उन्नीस सौ छः अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे, तीन जून उन्नीस सौ पचानवे, पाँच जुलाई उन्नीस सौ पचानवे। मैंने बताया था, इसको रट लेना। 6 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी दोस्तों, याद रखना। सूचना के अधिकार के अंतर्गत कोई सूचना प्राप्त करने के लिए करने हेतु आवेदन करने का शुल्क है, बताओ कौन कितना शुल्क है? मैंने उसमें नहीं बताया था, लेकिन क्वेश्चनों में तो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो गया 10 रुपये। कितने? 10 रुपये में वो सूचना दायर कर सकता है। लोक सूचना अधिकारी को सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन करने के कितने दिन में वांछित सूचना उपलब्ध होगी? सामान्य सूचना कितने दिनों में उपलब्ध होगी, मैंने आपको बताया था। तो ठीक है दोस्तों, सामान्य सूचना 30 दिन में, और अगर किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता की और जीवन की बात हो तो वो 45 दिन में देना जरूरी है। वो 45 घंटे होगा, दिन नहीं घंटे में देगा। ठीक है, ये याद रखना। राजस्थान में मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? मैंने बताया था 5 वर्ष, 65 वर्ष, जो भी पहला हो। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन यही है दोस्तों, इम्पोर्टेंट मैंने क्वेश्चन करवा दिए हैं आपको। अगर दोस्तों टॉप किसी और भी टॉपिक की वीडियो चाहे तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद आप सभी का।